नमस्कास आत्यों आप सभी का स्वागत है आपके अपते चैनल इंदॉलेजी में दोस्तो आज हम लेकर आए आपके लिए टॉप 10 कोशन सीरीज की सीरी नमबर 2 तो दोस्तो इसमें हम मैत के कोशन करेंगे और यह 10 कोशन होंगे दोस्तो और यह सभी अलग-अलग चैप्टर से होंगे तो दोस्तो यह दिया हुआ कोशन नमबर 1 तो इसको हम सॉल करते हैं तो यह बोर्ड मास पर दिया हुआ है दोस्तों कोशन तो बोर्ड मास को फॉलू करते हुए हम इसको सॉल करेंगे तो बोर्ड मास में पहले ब्रेकट आता है तो पहले हम ब्रेकट को सॉल कर लेते हैं तो क्या हो जागा यह 18 x 2 यानि 36-4 यानि यह कितना हो गया 32 हो गया यह 32 यहां लिखेंगे हम अब डिवाइड 8 x 4 अब यह ओफ है तो आफ को पहले सॉल कर लेते हैं तो कितना हो जागा यह यह जागा 12 अब डिवाइड को सॉल कर लेते हैं तो यानि कि यह कितना हो जागा 2 अब यहां आ गया हम अब इसमें क्या करना होगा यहां पर प्लस का सिंबल लगा देंगे और यह 9 3 डिवाइड में 9 के और मुल्टिप्लाई 90 अब जब इसको सॉल करेंगे तो 9 से यह कट जाएगा 10 आ जाएगा यह 6 बार चला जाएगा तो यहां गया 6 और यहां पर यह 3 डिप्लाई 10 बचाए तो इसका हो जागा 30 प्लस 6 यानि कि यह हो जागा 36 यह कितना हो जागा 36 तो दोस्तो आंसर चेक करते हैं इसका तो उपसन भी 36 इसका सही आंसर दिया हुआ है पहले हमको इसको solve करना है फिर इसमें divide देना है और फिर off को solve कर लेना है और यहां divide दिया हुआ divide करना है और इन सबी को दोस्तों यह जो plus और minus होते हैं वह partition का काम करते हैं यानि अलग-अलग करते हैं board mass में तो हमको multiply और divide को एक साथ करते हुए चलना है पहले अगर divide दिया हुआ है तो divide करना है और फिर उसके बाद multiply करना है तो दोस्तों चलते हैं question number 2 पर question दिया हुआ है एक गनाव की लंबाई चोड़ाई तथा उंचाई क्रम से 5,2 तथा 4 है गनाव का कुल प्रष्टिय चेत्रपल कितना है तो दोस्तों गनाव का प्रष्टिय चेत्रपल क्या होता है तो टू रेकेट में LB प्लस BH प्लस HL यानि की LB length L को हम indicate कर देंगे length से और भी breadth से और H height से यानि लंबाई चोड़ाई और उंचाई तो इसमें 2 और L कितनी तो यह लंबाई 5 और V कितनी है 2 और यहां पर V और H कितना 4 इसी परकारें में हम value put कर देंगे तो दोस्तों यह हमारा हो जागा 2 और यहां पर यह 10 और 2 multiply 4 8 प्लस 4 multiply 5 यानि 20 तो जब इसको हम solve करेंगे 2 into जब इसको add कर लेंगे तो यह कितना हो जाएगा तो दो 38 और इसका multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 76 cm square यानि option C हमारा सही answer हो जाएगा तो दोस्तों चेक करते हैं इसका answer तो option C इसका सही answer दिया हुआ है तो दोस्तों जो गनाब होता है उसका प्रस्टिया चेत्रपल होता है 2 L V प्लस B H प्लस H L इसको आप note कर लें और दोस्तों चलत तीन आर्पाथ 2 है यदि हम दूद और पानी की मात्रा का अणपाथ 1 अंपाथ 1 करना चाहते है तब मिस्रंडे क कितना पानी मिलाएग चाहे है तो दोस्तो कोशन दिया हुआ है तो इसमें दूद और पानी मिल्क और वाटर का रेशो कितना है तीन अनपाथ दो तीन अनपाथ दो दिया हुआ है और यह कहरा कि कितना पानी मिला जाए कि यह एक अनपाथ एक हो जाए एक अनपाथ एक हो जाए तो दोस्तों मिस्रड की कितने यूनिट हो गया यह तीन यूनिट दूद है और दो यूनिट पानी है यानि कि पांच यूनिट हो गया लेकिन दिया कितना है साथ लीटर तो कितने गुना जादा हो जाएगा बारे गुना जादा हो जाएगा तो अब हमको दूद तो मिलाना न तिह यह और यह भी तीन हो जाएगा अब लेकिन Makes a एक एक unit का the एक unit का उत्रा आतो किली गुंप जादा है यह यह से तो यह भी 12 यही जादा हो जाएगा यहानी कि 12 लीटर पानी मिला जाएगा तो किền केवराम आंसर डाल लीटर छेक करते हैं तो option D इसका सही answer दिया हुआ 12 लीटर तो दोस्तों कोशन नमबर 4 पर चलते हैं तो कोशन दिया हुआ दिये गए आंकड़े का बहुलग कितना है तो दोस्तों यह आंकड़ा दिया गया है इसका बहुलग बताना है यानि कि मौड बताना है इंगल्स में कहते हैं मौड तो दोस्तों जिसकी ज़्यादा अबरती होती है जिस संक्या की ज़्यादा अबरती होती है वो ही अमारा बहुलग होता है यानि जो संक्या जितनी वार सबसे ज़्यादा वार आती है वो ही संक्य हमारी बहुलक होता है तो जैसे कि हम पता करते हैं इसमें चार है तो चार कितनी वार आया एक, दो, तीन, चार तो चार आया, चार वार चार आया, चार वार अब तीन देखते हैं कितनी वार आया एक, दो, तीन, चार, पांच, तीन आया कितनी बार पांच बार अब दो कितनी बार आया एक दो तीन तो दो आया हमारा तीन बार अब पांच एक दो पांच आया दो बार और छे आया एक बार तो दोस्तो सबसे जादा कौन आया तीन सबसे जादा कौन आया तीन तो इसका सही आंसर हो जागा option A 3 इसका सही आंसर हो जागा तो दोस्तों हमारा जो बहुलक होगा वह 3 होगा क्योंकि 3 सब से ज्यादा वार आया है तो चेक करते हैं इसका आंसर तो दोस्तों answer दिया हुआ इसका option A 3 तो दोस्तों चलते हैं question number 5 की ओर तो कोशन दिया हुआ है A, B और C किसी कार्ड़े को अलग-अलग किरम से 15, 30 और 75 दिनों में अकेले कर सकते हैं उसी कार्ड़े को 3, 1, 7 मिलकर पूरा कर 16, 15 प्राप्त करते हैं तो A और C को प्राप्त भागों में कितना अंतर है तो दोस्तों इनके काम के दिनों का अंतर दिया हुआ है तो कितना दिया हुआ है इनका अंतर निकाल लेते हैं तो दोस्तों ये 15, 30 और 75 दिन में करेगा जब इनका अंतर निकालेंगे तो कितना हो जागा 15 से इनको काट देंगे तो दोस्तो ये एक, दो और पाँच अब जो इनकी छमता का अनपात होगा वो इनका उल्टा हुआ यानि एक और एक वट्टे दो और एक वट्टे पाँच अब नीचे ये फ्रेक्शन में दिया हुआ है यानि विन में, तो दोस्तो इनको हम simple बनाएंगे, तो क्या करते हैं simple बनाने के लिए anपात को नीचे वाली संक्या उसका लासा ले लेंगे उसका लासा कितना होँदागा? 10 और 10 का इसमें multiply कर देंगे इन तीनों में 10 का multiply कर देंगे तो यह कितना होँदागा? तो दोस्तो ये इसका अनपात हो जागा ये A, अनपात B, अनपात C हो जागा 10, अनपात 5, अनपात 2 अब इनको हम जोड लेंगे तो ये कितना हो जागा? 17, तो दोस्तो जो जो हमारे पैसे होते हैं जो हमारी मजदूरी होती है वो हमारी चमता पर निर्वर करती है यानि 17 वरावर कितने के हो जागा 1615 रहके कितने गुना जादा हो जागा 95 गुना जादा हो जागा कितने गुना जादा हो जागा 8, 8 का अंतर हो जागा, तो 8 कितने कोना जयादा हो जागा पिच्चाना कोना जयादा, यानि 8 में पिच्चाने का गुणा कर देंगी, तो य concealer 760, यानि option A हमारा सही आंसर हो जागा, तो 760 इसका सही आंसर हो जागा, तो कनिते हैं इसका история करते हैं तो आप्शन ये का सई आंसर दिया हुआ है तो दोस्तों जो हमारी मजदूरी होती है विस वो च्हमतापन नर्वर करती है तो आँजे कोश नंबर सिक्स की ओर कोशन कंद 10 दिया हुआ ωिजएत पर कोई निवेस और मूलदन होता है वैं दोनम मिलकर मिस्र दनी हमारा मूलदन बन जाता है अगली साल के लिए तो इसमें पहली वर्स के अंत में कितनी है सासो पचास तो जो अगली वर्स के अंत के अगली वर्स के लिए सासो पचास ही हमारी मूलदन होगी तो 750 से कितनी हो गई 900 900 यानि कितनी ब्याज आ गई 500 रुपे यानि 1500 रुपे ब्याज आ गई तो इसका में कितने percent की दर हो गई तो दोस्तो जब इसकोdon करेंगे तो यह हो जाएगी 20 percent की दर हो जाएगी 20 percent का rate है तो अब 20 percent को हम लिखेंगे तो यह कितना हो जागा एक वट्टे पांच यानि पांच रुपे पर एक रुपे की ब्याज तो दोस्तों जो पांच है पांच यूनिट है वो हमारी दनरासी थी जो मूल दनरासी थी वो पांच थी उस पर एक रुपे की ब्याज मिल गई यानि कि जब जोड लेंगे तो कितन रुपे हो जाएगा, 6 unit हो जाएगा, लेकिन ही आपर काता है? 450, तो 6 परावर, 750 की यानि, कितने गुना जादा? 125 गुना जादा, तो मूल चन्राथी ए, वो भी 125 गुना जादा हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? 625, मूल चन्राथी भी 625 हो जाएगी, तो option A 625 हमाय सही answer हो जाएगा तो दोस्तो चेक करते हैं इसका answer तो option A 625 सही answer दिया हुआ है तो चलते हैं question number 7 की ओर तो दोस्तो question दिया हुआ किसी विद्ध्याले में 1.560 है यदि लड़के तता लड़कियों की संक्या का अनपाथ 4 अनपाथ 1 है तो बिद्ध्याले में लड़कों और लड़कियों की संक्या के बीच मद्ध्यानपाथ कितना है तो दोस्तो boys और girls का ratio कितना दिया हुआ 4 अनपाथ 1 यानि कि दौनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 5 लेकिन कितना है 1.500 कितने गुना जाद हो जाएगा 30 तो इसमें girls की संक्या कितनी हो जाएगी 30 गुना जाद है यानि 30 हो जाएगी और boys की 30 गुना जाद कर देंगे तो 120 हो जाएगी अब मद्ध्यानपाथ क्या होगा दोस्तों root में जो इनके बीच का अनपाथ है उसका multiply यानि 120 multiply 30 तो जब इसको solve करेंगे तो यह हो जाएगा 3600 यानि 3400 बरावर जब root से रभाए ने कालेंगे तो यह हो जाएगा 60 इसका answer दोज़ागा option B 60 तो दोस्तों चेक करते हैं इसका answer तो option B इसका सही answer दिया हुआ है दोस्तों इसको एक और तरीके से कर सकते हैं जो 4 और 1 अनपाथ दिया हुआ है तो यह कितना हुआ है 5 बरावर 1500 यानि 30 गुना ज़्यादा और यह अनपाथ दिया हुआ है इसका हम मद्ध अनपाथ निकाल लेते हैं तो 4 into 1 बरावर कितना आजाएगा दो और दो में 30 का मल्टिप्लाई कर देंगे तो यह हो जाएगा हमारा 60 हमको बोईज और गल्स की संक्या अलग से नहीं निकालने की जरूरत है दोस्तों बस यह हम निकाल लेंगे और यह हमारा सही अनसर हो जाएगा तो चलते हैं कोशन नमबर 8 की ओर तो कोशन दिया हुआ है एक इसी निच्चे दूरी को 3 विन गतियों के साथ तै करता है पहली 3 किलोमीटर की दूरी 9 किलोमीटर प्रती गंटा की गति के साथ दूसरी 6 किलोमीटर की दूरी 15 किलोमीटर प्रती गंटा की गति के साथ और तीसरी 9 km की दूरी 8-18 km प्रती गंटा की गती के साथ तै करता है एक ही पूरी यात्रे की ओसत गती कितनी है तो दोस्तों पहले हमको इसमेर टोटल टाइम निकाल लेना है तो टोटल टाइम क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड यान 3 वट्टे 9 और दूसरी जो चली है उसने दूरी वो 6 वट्टे 15 है और तीसरी के लिए 9 वट्टे 18 है अब दोस्तों इसको जब हम सॉल करेंगे पहले इनको सिंपल कर लेते हैं तो यह हो जागा 1 वट्टे 3 प्लस 2 वट्टे 5 प्लस 1 वट्टे 2 अब इसका LCM कितना हो जाएगा 30 और इसको जब सॉल करेंगे तो 10 और यह हो जाएगा 12 प्लस 15 यानि 37 वट्टे 30 हमारा टोटल टाइम आगा 37 वट्टे 30 अब दोस्तों जो एवरेज स्पीड होती है एवरेज स्पीड क्या होती है वो होती है इसको नोट कर लें, टोटल डिस्टेंस अपन टोटल टाइम हमारी एवरेज स्पीड होती है यानि टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई पहले चलिए उसने 3 किलोमेटर, फिर 6 किलोमेटर और फिर 9 किलोमेटर और टोटल टाइम कितना दिया हुआ 37 वट्टे 30 यह हमारा टोटल टाइम है अब दोस्तों इनको जब एड़ करेंगे तो यह हो जागा 18 वट्टे 37 और यह जो 30 है यह उपर चला जागा multiply में तो यह हो जागा 540 वट्टे 37 540 वट्टे 37 किलोवीटर प्रती गणटा यह हमारा सही आंसर हो जागा तो दोस्तों चेक करते हैं इसका आंसर तो option B 540 वट्टे 37 इसका सही आंसर दिया हुआ है तो दोस्तों चलते हैं question number 9 की हो question number 9 दिया हुआ 36 चात्रों की ओसत 36 चात्रों की समू की उसत आईउ 23 वर्ष है 22 वर्ष की उसत आईउ वाले 4 चात्र समू छोड़ देते हैं नए समू की उसत आईउ बड़्षों में 1 दसमला विष्थान तक कितनी है तो दोस्तों इसको हम दो तरीके से करेंगे तो पहले हम इसको करते हैं यानि, चतिस चातरों की ओसत आयू कितनी है, तो 36 गूना 23 कर देंगे, तो 34 हैं, उनकी आयू का योग आ जाएगा। माइनस कर देंगे, इस मैंसे, जो 22 चातर गई हैं, उनकी कुल आयू, यानि 22 गूना 4, 22 वर्स खर देंगे, और अभ रह कितने गई, यानि 32 मैं से 4 चले गए तो कितने 36 मैं से 4 चले गए तो 32 बचे अब इसको जब हम solve करेंगे तो यह हो जागा 828-88 upon 32 यानि 740 बटे 32 740 बटे 32 जब इसको solve करेंगे तो यह हो जागा 23.1 23.1 हमारा सही answer हो जागा तो दोस्तों अब इसको दूसरे तरीके से करके देखते हैं तो दोस्तों इसको दूसरे तरीके से करेंगे हम यानि 23 बर्स थी और 22 बर्स के 4 चात चले गए यानि की 4 बर्स अपनी छोड़ गए यानि 32 लोग रह गए यहाँ पर तो 32 चार बर्स यानिए bend हो जाएगी तो इसमें चार का ट्वाइड चार में ड्वाइड करनें में 32 का यानि कितना हो जाएगा एक प्यज़द्टी 8 तो bird और गपिःट 1 हो जाएगी और तेईस बर्स तो यानि चार बर्स और प्रेस में एड हो गई तो व्हुति नम्बर टैन्ग की ओर किसी बस्तु धुक्त मूले अनपा बारह आन्पास साथ है तो छूट पृतिसद निकाले मांख प्राइस और शेंग प्राइस पर निकालते हैं ने लिए यानि mark price अंकित मूल्य और विक्रा मूल्य पर निकालते हैं मार्क प्राइस कितना दिया हुआ है 12 और सेलिंग प्राइस 7 इन दोनों के बीच कितनी की छूट है 5 की तो दोस्तों इसमें प्रतिसत पूश आ है तो छूट यानि 5 और कितने पर 12 यानि की discount upon mark price in 200 यह हमारी shoot percent आ जाएगी तो जब इसको हम solve करेंगी तो यह हो जागा 41.67 41.67 यानि option D इसका सही answer हो जागा तो दोस्तों चेक करते हैं इसका answer तो option D इसका सही answer दिया हुआ है तो दोस्तों यह थे आज के top 10 questions तो वीडियो कैसी लगी comment करके बता है और जाएज से जाएज शेयर करें और दोस्तों चैनल को subscribe जरू कर लें ऐसे daily आपके लिए top 10 questions की series आती रहेगी तो आप daily वीडियो देखते रहें thank you all the rest